realme realme का जो 2020 का जर्नी था वो काफी अच्छा था। हाँ, बहुत सारे फोन ऐसे लॉन्च हुआ जो हमें बहुत पसंद आया और कुछ फोन ऐसे भी था जो हमें बिल्कुल पसंद में नहीं आया क्योंकि उसका प्राइस कुछ गड़बड़ था। पर अभी 2021 में realme कुछ स्मार्टफोन लॉन्च करेगा और बहुत सारे स्मार्टफोन लाइन में है, कतार में है, एक के बाद एक लॉन्च होगा। इसमें से एक सीरीज का, सेवन सीरीज का दो स्मार्टफोन आएगा, एक तो X7 और X7 Pro। और आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगा Realme X7 Pro का 5G जो वेरिएंट है वो कब लॉन्च होगा, कितने प्राइस में लॉन्च होगा और कौन सा स्पेक्स रहेगा। That means it's a review of specification of Realme X7 Pro 5G। तो चलून করবো না আর দেরি, শুরু করি তাড়াতাড়ি। Realme का जो Realme X7 Pro ये स्मार्टफोन को देखा गया है डिजिटल चैट स्टेशन पर। इस स्मार्टफोन को लिस्टेड होकर देखा गया है जो BIS certification site है इंडिया का, उसमें। इसके मतलब ये बहुत इमिनेंट है, बहुत जल्द आएगा। और इसी स्मार्टफोन को देखा गया है गीकबेंच लिस्ट पे। और ये जो मॉडल नंबर आया है RMX2121 और दूसरा RMX2111, that means एक तो होगा Realme X7 Pro और दूसरा होगा Realme X7। अब इस फोन को थाईलैंड के सपोर्टेड वेबसाइट पे भी देखा गया है विद प्राइस। और भैया प्राइस जो रखा गया है ना 44,000 के आसपास, अगर इंडिया में इसको कन्वर्ट करो भैया हाय दैया बहुत ज्यादा है। और उम्मीद करता हूं चाइना में, भारत में, ग्लोबली ये स्मार्टफोन थोड़े से कम प्राइस में आए, लगभग 39, 38, 37,000। तो आप देखो इसका स्पेक्स और आप कहो अब ये जो स्मार्टफोन है ये कब तक आएगा। देखिए जनवरी में 2021 में ये आएगा, विद नार्जो 30 भी आएगा जो सीरीज। तो ये जो स्मार्टफोन है इसका जो पीछे का जो लुक्स आपको कुछ लुभाएगा, पर कुछ भी नया नहीं है, ग्रेडियंट कलर्स है पर पॉलीकार्बोनेट। और यही मैं कहना चाहता हूं हर एक ब्रांड से कि आप जब फ्लैगशिप लेवल का स्मार्टफोन लॉन्च कर रहे हो, so why you are using polycarbonate. और इसमें स्क्रैचेस आता है बहुत ज्यादा, और इसमें यूज किया गया है ग्रेडियंट कलर्स, realme का या एक बड़ा सा लोगो, साथ में क्वाड कैमरास, वही स्क्वायर शेप में, हाँ, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर आपको यहां पे मिल जाएगा, बहुत पतला है। अब डिस्प्ले 6.55 इंचेस का एक डिस्प्ले मिलेगा विथ लेफ्ट साइड में पंच होल, 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ आएगा विथ सुपर एमोलेड पैनल, 402 PPI यानी पर पिक्सल डेंसिटी आपको मिल जाएगा विथ कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन। तो काफी अच्छा लगा, बेजल्स काफी कम है तो डिस्प्ले काफी बढ़िया होगा।
अब इस फोन का अगर मैं वेरिएंट कहूं तो आपको यहां पे कोई भी कार्ड स्लॉट देखने को नहीं मिलेगा। अब फ्लैगशिप लेवल का जो स्मार्टफोन आता है ना, इसका फंडा ही ऐसा है कि भैया इसमें कार्ड स्लॉट मत दो। क्यों? क्योंकि उससे जो स्पीड होता है ना फोन का, एक एक्सपीरियंस वो खराब कर देता है, लो होता है। क्या आप इससे सहमत हो? अगर हाँ तो लाइक करो, और अगर आपको वीडियो कहीं पे भी अच्छा लग रहा है, अगर आप फैमिली मेंबर्स बनना चाहते हो आपके फैमिली में, तो सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल को पुश करके ऑल कीजिए, हो सके तो एक कमेंट्स कीजिए, कमेंट्स का उत्तर मैं देता हूं। दोस्तों ये जो स्मार्टफोन है ना, इसमें आपको वेरिएंट क्या मिलता है, छह जीबी, एक सौ अट्ठाईस जीबी, आठ जीबी, दो सौ छप्पन जीबी, आठ जीबी, एक सौ अट्ठाईस जीबी करके। UFS 2.1 storage type और L P D D R four X RAM type भी आपको मिल जाता है। अब इस फोन में three point five M jack तो नहीं मिलेगा, पर आपको डुअल स्पीकर देखने को मिलेगा, ये काफी अच्छा। और realme, जो Realme 7 Pro भी आया था उसमें भी डुअल स्पीकर था। हाँ, क्वालिटी बहुत ज्यादा तो अच्छा नहीं था, पर ठीक ठाक था। अब इस फोन में डॉल्बी सराउंड साउंड का ऑप्शन भी मिलेगा। अब होता है प्रोसेसर, मीडियाटेक का processor, five G processor, Dimensity thousand plus, जो सेवन एन एम टेक्नोलॉजी पे आधारित है, और इसमें आपको Mali G seventy seven M C nine G P U भी मिलेगा। अब परफॉर्मेंस कैसा होगा, देखिए फोन मेरे हाथ पे नहीं है तो मैं कैसे कहूं कि इसका परफॉर्मेंस कैसा होगा। हाँ, आने दीजिए, जरूर खरीदूंगा। तो ये जो स्मार्टफोन है इसका परफॉर्मेंस मान के चलिए अच्छा ही होगा, फाइव जी स्मार्टफोन होगा। और इसी के साथ इसका कैमरा 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा विद 1.8 एपर्चर, और 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, 2 मेगापिक्सल का डेप्थ, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो, 32 मेगापिक्सल का एक सेल्फी कैमरा। भैया एक ही बात कहना चाहता हूं, वो जो 2 मेगापिक्सल का मैक्रो और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ है ना, उसको छोड़ दीजिए, स्किप कर दीजिए, क्योंकि भैया जो दो दो करके आप दे रहे हो ना, तो एक टेलीफोटो लेंस ही दे दो 8 मेगापिक्सल का। आप क्या कहते हो, वो बढ़िया होगा ना, वो काम में जरा ज्यादा आएगा। क्यों? कंपेयर टू दो और दो करके डेप्थ और मैक्रो से तो बेहतर है। 4K video recording, night mode का ऑप्शन और पोर्ट्रेट मोड में आप वीडियो भी कर सकते हो, ब्लॉग मोड भी आपको मिल जाएगा। अब इस फोन में एंड्रॉइड 11 और realme OS देखने को मिल जाएगा, साथ में बहुत सारे फीचर्स भी होता है, फेस अनलॉक, सभी सेंसर्स हैं यहाँ पे, 65 वाट का फास्ट चार्जर और यहाँ पे 4500 mAh का बैटरी भी आपको मिल जाएगा। तो कुल मिला के कुछ ऐसा था फोन का स्पेक्स, फोन का फीचर्स। और ये फोन आपको लेना चाहिए या नहीं, भैया लॉन्च तो होने दीजिए जनवरी पे, उसके बाद कहूंगा, पर दाम कितना रख रहा है ये सबसे मैटर करता है, मायने रखते हैं। अगर दाम आपके हद में होगा तो काफी अच्छा होगा, पर अगर दाम एक्स्ट्रा करता है, ज्यादा करता है, तो मैं कहूंगा ये स्मार्टफोन उतना अच्छा नहीं होगा, क्योंकि ठीक ठाक है प्रोसेसर, 5G वगैरह, डुअल स्पीकर वगैरह, डिस्प्ले ठीक ठाक है, पर वही डिजाइन, बिल्ड क्वालिटी मुझे अच्छा नहीं लगा।
एटलीस्ट कुछ अच्छा करना चाहिए था, ग्लास यूज करना चाहिए था। अब देखते हैं realme इसको कितने प्राइस में भारत में लॉन्च करता है। आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूं आपको यह वीडियो जरूर पसंद आया है। आगे जाके ऐसा ही खूबसूरत वीडियो मैं आपके साथ मैं हूंगा आपका सुमन। चलिए धन्यवाद।